नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे कि AEPS यानी आधार इनेबल पेमेंट सर्विस आप घर बैठे अपने मोबाइल से ऑनलाइन तरीके से दो मिनट में कैसे चालू कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको इसी विषय पर जानकारी देने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग बैंक में चक्कर लगा लगा करके थक जाते हैं, लेकिन बैंक वाले या तो उनके खाते में AEPS SERVICE को एक्टिव नहीं करते हैं या फिर कर ही नहीं पाते हैं। क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है। मेरा एक खाता punjab national bank में है, मैं वहां पर चार बार उस ब्रांच में जा चुका हूं। उनसे लगातार मैं ये बोलता हूं जब भी जाता हूं कि सर हमारे खाते में AEPS सेवा इनेबल कर दीजिए, जिससे मुझे पेमेंट के लिए बैंक न जाना पड़े, मैं अपने गांव में ही अंगूठा लगा करके पैसे विड्रॉल कर सकूं, अपने खाते की जानकारी ले सकूं, पैसे ट्रांसफ़र कर सकूं, पैसे डिपॉजिट कर सकूं। आप सभी को पता है AEPS जो सेवा है यानी आधार इनेबल पेमेंट सर्विस, जिसमें आप सिर्फ अपना आधार नंबर दे करके आप कहीं भी देश के किसी भी कोने में आप अपने बैंक खाते से पैसा निकाल सकते हैं, जमा कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सारी फैसिलिटी आपको मिल जाती है और उसमें आपको अपना सिर्फ अंगूठा लगाना होता है। बायोमेट्रिक के माध्यम से आपको ये सभी सुविधाएं मिल जाती हैं। तो मैं इसके लिए उनके पास चार बार गया, उन्होंने हर बार मुझसे यही कहा कि सर आपके खाते में आधार मैंने लिंक कर दिया है, यहाँ पर मेरे पास जो ऑप्शन है सिर्फ और सिर्फ आधार लिंक करने का है, तो मैंने आधार लिंक कर दिया है। इसके अलावा मेरे पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं जिससे मैं आपकी AEPS सेवा को इनेबल कर सकूं। तो वहां पर उन्होंने मुझे सिस्टम अपना घुमा करके दिखा दिया था। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जो तरीका बताने वाले हैं वो बिल्कुल ऑनलाइन प्रोसेस है। दो मिनट में आप घर बैठे AEPS SERVICE को इनेबल कर सकते हैं और तुरंत पैसे विड्रॉल कर सकते हैं अपना अंगूठा लगा करके। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है, आप भी बैंक के चक्कर लगा लगा करके परेशान हो चुके हैं, आपके खाते में AEPS सर्विसेज इनेबल नहीं है या फिर पहले इनेबल थी अब डिसेबल हो गई है, या फिर अभी आपकी सर्विसेज इनेबल हैं और आप उन्हें डिसेबल करना चाहते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं जिन्हें डर रहता है कि कोई पैसा ना निकाल ले, कोई हमारे फिंगरप्रिंट का क्लोन तैयार ना कर ले, तो इसलिए बहुत सारे लोग होते हैं जो चाहते हैं कि हमारा पैसा सिर्फ बैंक से ही निकले, हम AEPS सर्विसेज को इनेबल नहीं कराना चाहते। तो वो लोग बैंक जाते हैं कि AEPS सर्विसेज को हमारी डिसेबल कर दीजिए, तो बैंक वाले बोलते हैं कि आपके खाते में मैंने आधार लिंक कर दिया है, अगर आप कहें तो हम आपके खाते से आधार हटा देते हैं, तभी आपके खाते से AEPS सर्विसेज डिसेबल हो पाएंगी। तो अगर वो आधार हटवा देते हैं तो उन्हें सरकारी सुविधाओं का लाभ मिलना बंद हो जाएगा, इसलिए लोग आधार नहीं हटवाते, तो उनके खाते में AEPS सर्विसेज जो हैं वो एक्टिव बनी रहती हैं। तो उसे आप किस तरह से डिसेबल भी कर सकते हैं दो मिनट में। जी हाँ दोस्तों, ऐसा प्रोसेस है जिससे आप दो मिनट में डिसेबल भी कर सकते हैं और दो मिनट के अंदर इनेबल भी कर सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जिस बैंक का ये प्रोसेस दिखाने वाले हैं वो होने वाला है PNB यानी punjab national bank का।
और ये प्रोसेस लगभग सभी बैंकों का होता है। जिस तरह से मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ, लाइव प्रोसेस दिखाने वाला हूँ कि PNB वन ऐप से आप किस तरह से इसको एक्टिव कर पाएंगे, अपनी AEPS सर्विसेज को किस तरह से इनेबल कर पाएंगे, तो लगभग उसी तरह से सभी बैंकों का प्रोसेस होता है। जैसे PNB में PNB वन ऐप से आप कर पाएंगे, SBI में SBI योनो ऐप है उससे कर पाएंगे। उसी तरह से अन्य बैंकों में भी उनके जो भी ऐप्स हैं वहां पर जब आप सर्विसेज के सेक्शन में जाएंगे तो वहां पर आपको AEPS फैसिलिटी का ऑप्शन मिल जाता है और वहीं से आप अपनी AEPS यानी आधार इनेबल पेमेंट सर्विसेज को इनेबल या डिसेबल कर पाएंगे। तो दोस्तों आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, आप लोगों को लाइव प्रोसेस दिखाते हैं कि किस तरह से आप लोग दो मिनट के अंदर PNB यानी punjab national bank का या फिर अन्य किसी भी बैंक का आप लोग प्रोसेस समझ लीजिए। लगभग प्रोसेस सभी बैंकों का सेम ही होता है। तो मैं उदाहरण के लिए एक बैंक का आपको करके दिखा दे रहा हूं, बाकी आपका अन्य किसी बैंक में खाता है तो आप उस ऐप को ओपन करेंगे, उस बैंक का जो भी ऐप होगा, और वहां पर आप AEPS फैसिलिटी में जाकर के इस सर्विस को इनेबल या डिसेबल सिर्फ दो मिनट में कर पाएंगे। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली आपके फ़ोन में पहले से PNB वन ऐप होना चाहिए या फिर आप डाउनलोड कर लीजिए, उसमें आप अपनी आईडी बना लीजिए। बहुत सारे लोगों ने जिनके भी खाते PNB में हैं और उन्होंने अपना PNB वन ऐप में लॉगिन कर रखा है, तो सबसे पहले आपको PNB वन ऐप को लॉगिन करना है, चाहे आप बायोमेट्रिक के माध्यम से करें या फिर पासवर्ड के माध्यम से करें। जब आप लॉगिन कर जाएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा PNB वन ऐप का। इसमें इधर आप लेफ्ट कॉर्नर में देखेंगे सर्विसेज का आपको ऑप्शन दिख रहा है, इसी पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अदर का ऑप्शन आपके सामने दिख जाएगा। थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो अदर आपको दिख जाएगा, उस अदर के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो सबसे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर AEPS फैसिलिटी का ऑप्शन दिख जाएगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। ये AEPS फैसिलिटी लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपकी कस्टमर आईडी कंटिन्यू फिल रहेगी, आपको अकाउंट नंबर अपना सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आधार नंबर आपको अपना डालना होगा। अपना बारह अंकों का आधार नंबर नीचे जो बॉक्स बना है इसमें आपको अपना आधार नंबर डालना है। ये टिक बॉक्स जो बना हुआ है इसमें आपको टिक लगाना है, यानी जो भी उनकी कंडीशंस हैं उन्हें आपको एग्री करना है और उसमें आपको टिक बॉक्स लग, टिक बॉक्स में टिक लगाना है। और नीचे इनेबल का बटन दिख रहा है, एक साइड आपको इनेबल दिख रहा है, एक साइड आपको डिसेबल दिख रहा है। तो अगर आपके खाते में AEPS सर्विसेज इनेबल है, आप डिसेबल करना चाहते हैं तो डिसेबल पर क्लिक करेंगे। चूंकि ज़्यादातर लोग इनेबल ही करेंगे तो मैं यहाँ पर आपको प्रोसेस इनेबल का ही दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको नीचे जो बटन दिख रहा है इनेबल का, इसी पर आपको क्लिक करना होगा। अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको फिर से सभी डिटेल्स शो कराई जाएंगी। यहाँ पर आपको चेक करना है और कन्फर्म का जो नीचे बटन दिख रहा है इसी पर आपको क्लिक करना होगा। ये कन्फर्म का बटन आपको नीचे दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। अब आपको अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना होगा, जो आप ट्रांजैक्शन करते समय पासवर्ड डालते हैं। जब आप लेन देन करते हैं PNB वन ऐप से तो वहां पर आपने एक ट्रांजैक्शन का पासवर्ड बना रखा होगा चार अंकों का, वो पासवर्ड आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद उस खाते से जुड़े हुए मोबाइल नंबर पर बैंक की तरफ से एक ओटीपी भेजा जाएगा।
छह अंकों का ओटीपी होगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना होगा। ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ओटीपी डालना है और कंफर्म पर क्लिक कर देना है। नीचे कंफर्म का बटन दिख रहा है, इसी पर आपको क्लिक करना होगा। अब आपके सामने कुछ इस तरह का जो पेज है वो ओपन हो जाएगा, जिसमें लिखा होगा सक्सेस और टिक बॉक्स टिक लगा होगा। उसके बाद लिखा है AEPS enable सक्सेसफुली, यानी कहने का तात्पर्य यह है कि आपके खाते में AEPS सेवा चालू हो चुकी है। दोस्तों इस तरह से आप लोग भी अपने बैंक खाते में AEPS सर्विसेज को इनेबल कर सकते हैं। ये PNB का प्रोसेस है, मैंने आपको दिखा दिया है। इसी तरह से अन्य बैंकों के भी प्रोसेस हैं। जिस तरह से इस बैंक का PNB वन ऐप है, उसी तरह से SBI में SBI योनो ऐप है, उसी तरह से सभी बैंकों के अलग-अलग अपने ऐप्स हैं और उनकी जब आप सर्विसेज के सेक्शन में जाएंगे तो वहां पर आपको AEPS फैसिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। वहीं से आप अपनी AEPS यानी आधार इनेबल पेमेंट सर्विस को एक्टिव या डिसएक्टिव कर सकते हैं, यानी चालू भी कर सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं। अगर आपको जरूरत नहीं है तो आप यहां से डिसेबल भी कर सकते हैं। और अगर आपको आवश्यकता है कि आप बैंक नहीं जाना चाहता पैसे निकालने के लिए, डिपॉजिट करने के लिए, बैलेंस इंक्वायरी के लिए, आप अपने गांव में ही अंगूठा लगा करके पैसा निकालना चाहते हैं, तो फिर दोस्तों उसके लिए आपके लिए बहुत ही आसान प्रोसेस है। आप दो मिनट के अंदर मैंने आपको दिखा दिया है कि किस तरह से आप सिर्फ और सिर्फ दो मिनट के अंदर आप PNB वन ऐप में लॉगिन करके अपने खाते की AEPS सेवाओं को एक्टिव कर सकते हैं। और दोस्तों इसके लिए आपको एक बार भी बैंक जाने की आवश्यकता नहीं है, ये सेवाएं तुरंत के तुरंत एक्टिव हो जाती हैं। जैसे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा कि आपकी जो AEPS सर्विसेज हैं वो सक्सेसफुली इनेबल हो चुकी हैं। उसके तुरंत बाद आप अपने नज़दीकी लोकवाणी केंद्र, सीएससी सेंटर या फिर ग्राहक सेवा केंद्र, बैंक मित्र के पास जाकर के आप इस चीज़ को चेक कर सकते हैं कि आपके खाते में AEPS सर्विसेज एक्टिव हुई या नहीं हुई। मैंने चेक कर लिया है, मेरे खाते की ये यहाँ पर जैसे ही सक्सेस इसने दिखाया, उसके बाद मैंने चेक किया तो यहाँ पर ये दिख चुका है। उसके अलावा दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं आपके जो मोबाइल नंबर बैंक से रजिस्टर होगा उस पर भी कुछ इस तरह का एक मैसेज आपको प्राप्त हो जाएगा जिसमें लिखा है कि आपके खाते में AEPS सर्विसेज को इनेबल कर दिया गया है आपके बिहाफ पर, यानी आपकी तरफ से आपने जो कंसेंट दिया है, आपने ओटीपी सबमिट की है, आपने अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाला है और आपने प्रोसेस किया है, इसलिए आपके खाते में AEPS सर्विसेज को इनेबल कर दिया गया है। अगर किसी तरह की समस्या है तो नीचे बैंक का टोल फ्री नंबर दिया गया है, आप उस पर कंप्लेन कर सकते हैं। दोस्तों आशा करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।